तो hello guys, welcome to my channel evil rox animation. आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो गाइज आज से हम लोग सीखने वाले हैं स्टार्टिंग से ब्लेंडर सॉफ्टवेयर में 3D animation video कैसे क्रिएट करेंगे। तो ब्लेंडर सॉफ्टवेयर का इंटरफेस आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। तो ये वाला सॉफ्टवेयर हमने कहाँ से डाउनलोड किया है तो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे हम लोग गूगल में चले जाएंगे। गूगल में यहाँ पे आप लोग सिंपली ब्लेंडर टाइप कर दें और सर्च कर लें इसको। तो ये वाली वेबसाइट है, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, तो इसको आप लोग ओपन कर लें। तो यहाँ पे डाउनलोड दिया हुआ है, तो यहाँ से आप लोग सिंपली डाउनलोड कर सकते हो। तो ये वाला सॉफ्टवेयर जो है वो आपको फ्री में देखने को मिल जाएगा, डाउनलोड ब्लेंडर 3.6। तो हमने यहाँ पे डाउनलोड किया हुआ है, तो हम इसको दोबारा डाउनलोड नहीं करेंगे। तो जब आप लोग डाउनलोड और इंस्टॉल कर लोगे इस सॉफ्टवेयर का, तो आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो इस सॉफ्टवेयर में आप लोग 3D animation, 2D animation, sculpting, VFX और वीडियो एडिटिंग ये सब कुछ कर सकते हो। तो हम लोग धीरे धीरे सब सीखेंगे, 3D animation भी सीखेंगे, 2D animation भी सीखेंगे, स्कल्पिंग भी सीखेंगे, VFX भी सीखेंगे और वीडियो एडिटिंग भी इस सॉफ्टवेयर में सीखेंगे। तो स्टार्टिंग से हम लोग सीखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम 3D animation से। तो यहाँ पे ऊपर जनरल दिया हुआ है, तो इसमें आप लोग क्लिक कर दें। तो जो भी भाई लोग नए हैं इस सॉफ्टवेयर में, तो लोग सोच रहे होंगे कि ये भाई क्या है, यहाँ पे क्या है, ये सब क्या चीज़ें हैं, ये नीचे क्या दिया हुआ है भाई। तो गाइज इस वीडियो में हम इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो गाइज यहाँ पे ऊपर ये टूल्स दिए हुए हैं, मूव टूल है, रोटेट टूल है, स्केल टूल है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम धीरे धीरे सीखेंगे। तो यहाँ पे एक कैमरा दिया हुआ है, क्यूब दिया हुआ है और यहाँ पे एक लाइट दिया हुआ है। तो यहाँ पे इन सारे चीज़ों के कंट्रोल, कैमरा के, लाइट के और इस क्यूब ऑब्जेक्ट के जितने भी कंट्रोल्स हैं वो सारे आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पे ये लाइट है, लाइट के कंट्रोल्स यहाँ पे डाटा प्रॉपर्टीज़ में देखने को मिलेगा आपको। तो यहाँ पे आप लोग लाइट को कम ज़्यादा कर सकते हो, पावर को जितना भी बढ़ाना घटाना ये सब कर सकते हो। और यहाँ पे कैमरा के भी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे ऊपर ये लेयर्स दिए हुए हैं इन सारी चीज़ों के, जैसे ये कैमरा है, कैमरा का यहाँ पे दिया हुआ है, क्यूब है, क्यूब का यहाँ दिया हुआ है, लाइट है, लाइट का दिया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। तो अगर आप लोग यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हो एक एक चीज़ को, या तो अगर आप लोग कंप्लीट सेलेक्ट करना चाहते हो तो ए प्रेस करके आप लोग कंप्लीट को सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ आप देख सकते हो स्क्रीन पे कि सिलेक्ट हो चुका है। तो यहाँ पे आप लोग माउस का स्क्रॉल व्हील को आप लोग क्लिक करके इस तरीके से मूव कर सकते हो इसको। यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पे चेक कर सकते हो। या फिर यहाँ पे X axis, Y axis, Z axis दिया हुआ है, तो इसको भी आप लोग पकड़ के मूव कर सकते हो इस तरीके से। तो यहाँ पे कुछ प्रीव्यू मोड दिए हुए हैं, जैसे ये हमारा है वायर फ्रेम, तो हम लोग वायर फ्रेम में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पे चेक कर सकते हो कि ये वायर दिखाई दे रहा है सिर्फ। और ये वाला है सॉलिड मोड, और ये है मटेरियल प्रीव्यू मोड, और यहाँ पे लास्ट में दिया हुआ है रेंडर्ड मोड। तो जैसे जैसे आप लोग इस सॉफ्टवेयर में काम करोगे वैसे आपको समझ में आता रहेगा इन सारी चीज़ों के बारे में। ए प्रेस करके इनको सिलेक्ट कर लेते हैं और डिलीट कर देते हैं। या तो आप लोग यहाँ पे ऐड में जाकर आप लोग यहाँ पे मैश में जाने के बाद यहाँ पे क्यूब में जाकर आप ऐड कर सकते हो, या तो आप लोग Shift plus A press करके क्यूब को ऐड कर सकते हो।
तो यहाँ पे हम लोग सॉलिड मोड में ही आ जाते हैं। तो अब हमने इस क्यूब को मूव करना है, तो हम कैसे कर सकते हैं, तो हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मूव टूल दिया हुआ है, मूव टूल को आप लोग सिलेक्ट कर लें। तो यहाँ पे आप लोग इस तरीके से मूव कर सकते हैं। तो वाई एक्सिस में इस तरीके से आप लोग मूव कर सकते हो, या तो आप लोग जी प्रेस करें और यहाँ पे वाई प्रेस कर दें, तो इस तरीके से भी आप लोग मूव कर सकते हो यहाँ पे। तो अब हमने एक्स एक्सिस में मूव करना है, तो हम कैसे कर सकते हैं, जी प्रेस करके हम एक्स को क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पे चेक कर सकते हो कि अब हम एक्स एक्सिस में मूव कर रहे हैं। तो अब हमने जेड एक्सिस में मूव करना है, तो वही सेम प्रोसेस, जी प्रेस करके हम जेड प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पे चेक कर सकते हो कि अब हम जेड एक्सिस में मूव कर रहे हैं। तो अगर आप लोग इसको रोटेट करना चाहते हो तो यहाँ पे रोटेट टूल दिया हुआ है, तो इसमें क्लिक करके आप लोग इसको रोटेट कर सकते हो इस तरीके से। और इसको आप लोग कीबोर्ड में आर प्रेस करके भी रोटेट कर सकते हो इस तरीके से। तो अब हम इसको स्केल करना चाहते हो, वो हम कैसे करेंगे, या तो आप लोग एस प्रेस करके इस तरीके से स्केल कर लें, तो ये एक डायरेक्शन में स्केल हो रहा है। तो एक्स एक्सिस में, वाई एक्सिस में इस तरीके से अगर आप लोग करना चाहते हो, एस प्रेस करके आप लोग जेड प्रेस कर दें तो इस तरीके से ऊपर को स्केल होगा। तो अगर आप लोग वाई एक्सिस में स्केल करना चाहते हो तो एस प्रेस करके वाई प्रेस कर दे, तो इस तरीके से आप लोग वाई एक्सिस में स्केल कर लोगे। और यहाँ पे साइड में टूल भी दिया हुआ है स्केल का, तो इसको भी सिलेक्ट करके आप लोग इस तरीके से स्केल कर सकते हो। तो अब हम इस क्यूब को एडिट कैसे कर सकते हैं, तो ये क्यूब को आप लोग सिलेक्ट कर ले पहले, उसके बाद यहाँ पे ऊपर दिया हुआ है ऑब्जेक्ट मोड, तो इसमें आप लोग क्लिक कर दे और यहाँ पे एडिट मोड दिया हुआ है, तो इसमें क्लिक करके आप लोग इसके एडिट मोड में चले जाओगे। तो इसमें जाने का एक शॉर्टकट भी है, तो इसको सिलेक्ट कर ले और यहाँ पे आप लोग कीबोर्ड में टैब प्रेस कर दें, तो इस तरीके से भी आप लोग जा सकते हो एडिट मोड में। तो यहाँ पे एडिट मोड में आप लोगों को यहाँ पे काफ़ी सारे टूल्स मिल जाएंगे, तो यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पे चेक कर सकते हो। और यहाँ पे ऊपर तीन मोड दिए हुए हैं, जैसे यहाँ पे वर्टेक्स सिलेक्शन मोड दिया हुआ है। वर्टेक्स सिलेक्शन मोड मतलब जैसे ये वाला पॉइंट दिया हुआ है, तो इस पॉइंट को सिलेक्ट करके आप लोग मूव कर सकते हो मूव टूल की मदद से कहीं भी, जैसे यहाँ पे हम मूव कर रहे हैं, ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग मूव कर सकते हो। और दूसरे नंबर पे दिया हुआ है एज सिलेक्शन मोड, तो ये एज सिलेक्शन मोड मतलब यहाँ पे आप लोग एज को सिलेक्ट कर सकते हो इस तरीके से और इसको मूव कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे तीसरे नंबर पे दिया हुआ है फेस सिलेक्शन मोड, तो इसको आप लोग सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे किसी भी फेस को आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो और इसको मूव कर सकते हो, स्केल कर सकते हो फेस को सिलेक्ट करके, जो चाहते हो आप लोग यहाँ पे आप लोग एडिट कर सकते हो। तो बाकी यहाँ पे और भी काफ़ी सारे टूल्स दिए हुए हैं, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है लूप कट, तो ये कट टूल दिया हुआ है, तो यहाँ पे हम लोग कट कर सकते हो इसके पार्ट को, इस तरीके से आप लोग कट कर सकते हो। एक्सट्रूड दिया हुआ है, एक्सट्रूड कर सकते हो इस तरीके से, किसी भी पार्ट को आप लोग एक्सट्रूड करना चाहते हो इस तरीके से कर सकते हो। जैसे इसको हमने एक्सट्रूड करना है तो यहाँ पे हम कर सकते हैं। बाकी इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग धीरे धीरे सीखेंगे। और टैब प्रेस करके ही आप लोग एडिट मोड से बाहर आ सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि हमने ये एडिट किया है, पता नहीं क्या एडिट कर दिया है भाई। तो अगर आप लोग चाहते हो कि यहाँ पे कैमरा ऐड करना, तो उसी तरीके से आप लोग यहाँ पे ऐड में चले जाएं। ऐड में जाने के बाद यहाँ पे नीचे कैमरा दिया हुआ है, कैमरा ऐड हो जाएगा और इसको मूव करके हम यहाँ ले आते हैं। तो 0 प्रेस करके आप लोग कैमरा व्यू में चले जाओगे इस तरीके से, और 0 प्रेस करके ये आप लोग कैमरा स्क्रीन से बाहर आ जाओगे। बाकी लाइट वगैरह भी आप लोग इसी तरीके से ऐड कर सकते हो। यहाँ पे ऐड में चले जाएं, यहाँ पे नीचे लाइट दिया हुआ है, यहाँ पे पॉइंट लाइट दिया हुआ है, सन लाइट दिया हुआ है, स्पॉट लाइट दिया हुआ है, एरिया लाइट दिया हुआ है। इन सारे लाइट्स के बारे में भी हम लोग आने वाली वीडियोस में धीरे धीरे बात करेंगे। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कुछ क्रिएट करके आप लोगों को दिखाएंगे। तो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को कुछ क्रिएट करके दिखाएंगे। तो thank you for watching this video.